कड़का रंग मंच पर आप सिन रहे हैं रिशाप भरद्वाज की लिखी कहानी कुछ तो है तुझ से राप्ता हयालों के अबालों से एक दासता सुनोगे तुम भी क्या मुफलिस हर जजबातों में किसे रूह को छुआ है तुमने क्या लाखों अर्मान लेकर मुस्कान लेकर सीने में दूफान लेकर बढ़ता ही चला कुछ तो है तुझ से राप्ता कुछ तो है तुझ से राप्ता पिछले एपिसोड में आपने सुना कि नौकरी और प्यार दोनों में असफल होने के बाद विदित को पीने की इलत लग जाती है पीने की गंदी इलत के कारण उसने अपनी बची कुची सारी सेविंग्स उड़ा दी है मकान मालिक का तीन महने का खिराया बाकी है लैनलोड से बचने की जद्दो जहत आखिर कार एक दिन नाकाम हो जाती है और एक रात उसे पार्क की बेंच पर गुजारनी पड़ती है जहां अगली सुभा विदित के पास उसके जूनियर हर्ष का कॉल आता है जो उसके आगे साथ बिजनस करने का प्रपोजल रखता है अब आगे विदित भाईया किधर? अरे हर्ष, तू तो एक दमी बदल गया कॉलेज में तो कैसे चोमू जैसे रहता था अब तो अंतर्परनेर बनने के सपने देखने चला है सब आपकी वज़े से है भाईया जब आपने शहर छोड़ के डेली आने का रिस्क लिया उसके कुछ ताइम बात मेरा भी मन हुआ के बड़े शहर में जाके अपनी किस्मत आजबाओ इस शहर की चकाचौन में कहीं खो मत जाना अब आप मिल गए है अब खोएंगे थोड़े ना अच्छा वो सब छोड़ क्या प्लान है आपको अगर सच बताऊं तो मेरे पास ना तो कोई प्लान है अभी ना मैन पावर है और ना ही कोई आइडिया और ना ही पैसे है अभी तो बस दिमाग में एक चीज है कि कुछ बड़ा करना है चाचा दो चाए देना वाव मेरे यां अंतरप्रनियर बिना किसी प्लान के तू यहां तक आ गया एक काम कर तू ना चाए की टपरी खोल ले हद है यार अब क्या बोलू भाईया बिजनेस के लिए सबसे पहले प्राब्लम ढूंड फर एक्जमपल मान के जलो हम लोग अपना एक कैफे खोलते हैं इट्स टू थाजन नाइन बट सिल यह बड़े कैफे अकसर नीचे क्लास या कहें अपर मिडल क्लास लोगों को टार्गेट करते हैं क्यों न कुछ ऐसा किया जाए जिससे हमारे जैसे सामानने परिवार से आए लोग भी बढ़ियां से कैफे में चाई पीते-पीते एक हाई क्लास अम्बियन्स का मजा ले सके बात में दम तो है भईया पर हमारे कैफे की यूएस पी क्या होगी सब मैं ही सोचूँ अचा रुक हम आने वाले हर कस्टमर को उनका एक इंडिविजनल प्राइविट स्पेस देगे साथ के साथ लोकल आर्टिस से टाइप कर हर शाम वहाँ एक जामिंग नाइट हुआ करेगी जहां पे कोई भी आके कैरी ओके पर परफॉर्म कर सकता है यह तो काफी कूल है है ना और हाँ आने वाले हर कस्टमर के लिए पहली सर्विस फ्री होगी फिर चाहे वो कुछ भी मंगा है चाय, कैपचीनो, कोल कॉफी, स्नैक्स, anything साउंड्स गूड, यह लगा ना तुने अपना बिजनस माइड चलो भाईया, इस बार अपना कैफे ही खोलते है बात तो तेरी ठीक है आश पर भाई, अब भी अपना खुद का कैफे खोलने में लाखों का खर्चा है कमाई का पतानी और तू भी कंगाल और मैं तो बड़ा वाला कंगाल विदिद भीया, मेरी नजर में कुछ इन्वेस्टर्स तो है बट अल्टिमेटली वी हैव तू प्रेजेंट आर आइडिया कंविंसिंगली वो तू मुझ पर छोड़ दे तो फिर चला क्या तुमारा कैफे? चला, यार विदिद की वज़े से वो कैफे एक दोड़ पड़ा पर रुची, इट वस टफ रूट बदेन लाइफ में सब कुछ असान हो तो मज़ा कहां आता है अधर विदिद अपनी चीजों को लेके जूज रहा था और इधर हरी ने मीरी लाइफ मुश्किल बना दी थी एक दूसरे के हाल से बेखबर एक दिन विदिद का मेरे पास कॉल आया हाई रुची विदिद? क्या बात है तुम मेरी अवाज पहचान गई? लग तो नहीं रहा, वैसे रागव ने मुझे को सब बताया छोड़ो ना विदिद, उन सब बातों का अब कोई फाइदा नहीं तुम बताओ, कैसे कॉल किया था, सब ठीक है? हाँ, मैं ठीक हूँ रुची, मैं सोच रहा था कि तुमें कॉल करके पूछ लूँ कि तुम मिलोगी या नहीं थोड़े दिन बाद मिले क्या? सच बताओं, तो मेरा भी मन नहीं किसी से मिलने का ओ, तो इस रूट की लाइन साभी अपने खयालों में व्यस्त है या कहूँ कि ओवर्थेंकिंग में मस्त है क्या? क्या, क्या, ये वो रुची तो है यी नहीं जो हर एमोशन्स को अपने बस में कर लेती थी ये तो वो रुची है जो अपने इमोशन्स के बस में आ गई है बड़ा आए, इमोशन्स समझने वाले हाँ, जो भी कहलो, पर मिलो अच्चा, ठीक है, पर कहाँ? ये जो कैफे आजओ, मालविय नगर में ये जो कैफे है, इसका नाम ही है ये जो कैफे और ये जो कैफे की एक कप चाए, हर मुश्किल आसा हो जाए ओके बाबा, आइम कमिंग विदित में पहुँच गई कभी-कभी पीछे देख लेना चाहिए अकसर खोई हुई चीजे पीछे मुणने पर ही मिलती है ओ, हाई चलिए मैडम, बैठिए आप लखी कस्टमर हैं यहां की इन फैक्ट, मैं लखी हूँ जो तुम यहां आए थांक यू, थांक यू फॉर दिस कॉंप्लिमेंट हलो सर, हलो मैम सर वो इन्वेस्टर्स की मीटिंग है आज तो हर्ष को बोलो अटेंड करे मैं आज अपने स्पेशल गेस्ट के साथ बिजी हूँ ओके सर और हाँ, शेफ से कहो अपनी बेस्ट जिश सर्व करे ओके सर यार ये वेटर ने इस तरह से बात क्यों की तुम से वो वेटर नहीं, मैनेजर था मेरा और ये जो कैफे है जिसका नाम ही ये जो कैफे है वो मैंने शुरू किया है कहानी जारी रहेगी आप सिन रहे थे तरका रंगमज पर ट्रिशा भारत द्वाज की लिखी कहानी कुछ तो है तुझ से राप्टा